हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। दोस्तों आज का सेशन जो होगा बहुत मज़ेदार होगा। आपको पता है दोस्तों 14 मई को एग्ज़ाम है और ये दूसरा प्रैक्टिस सेट है और बहुत ही ज़बरदस्त होगा। इसमें पिछले जो एग्ज़ाम हुए थे बिहार मद्य निषेध पुलिस का पिछले साल का, वो मैं लेकर आया हूँ आप लोगों के बीच और अच्छे अच्छे प्रश्न है उसे आप लोग कीजिए और देखिए कितना अच्छा होगा। 14 मई को आप लोगों को सिलेक्शन लेना है ताकि आप लोगों की शादी हो जाए उसके बाद, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, शादी वाली बैच है ये, मतलब शादी की तरह पढ़ना है, ठीक है। नौकरी होगा तभी शादी होगा दोस्तों, नौकरी नहीं होने पर लड़की भी अच्छी नहीं मिलेगी, ठीक ना। तो चलिए देखते हैं आज का सेशन। इन आखिरी क्षणों में दोस्तों आप लोगों को जी जान लगा देना है, ठीक है। इस बाकी के 15-16 दिन जो बचे हैं आपको ऐसे पढ़ाई करना है कि जैसे कि लगे कि हाँ, मतलब झाड़ दीजिए पूरा एनर्जी दोस्तों। किस पर झाड़ना है, मतलब इस किताब पर, ठीक ना। मेहनत के आगे आप मेहनत ऐसा कीजिए दोस्तों कि एग्जाम ले लेना है, 100 में 90 बना कर आइए, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न है, सीएनजी मुख्य रूप से बनी होती है किसकी? सीएनजी मीथेन की बनी होती है दोस्तों। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मीथेन हो जाएगा, ठीक ना। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जिसको बोलते हैं, सी एच फोर, इसमें अस्सी परसेंट होता है मीथेन। उसके बाद देखिए, उसके बाद है विश्व नगरी, विश्व नगरी मेगालोपोलिस शब्द का प्रयोग पहली बार किसने किया था? विश्व नगरी का प्रयोग किसने किया था बताइए। तो दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन की बात है ये, जीन, थोड़ा ऊपर कर देते हैं आप लोग को दिख जाए, ये किया था उन्नीस सौ सत्तावन में जीन गोटमैन ने किया था। किसने किया था? जीन गोटमैन ने किया था, ठीक है। आगे प्रश्न देखिए, आगे है रसोई में प्रयुक्त किए जाने वाले बर्तनों पर न चिपकने वाला परत होती है। रसोई में प्रयुक्त किए जाने वाले बर्तनों पर न चिपकने वाला परत होता है, क्या होता है दोस्तों? तो दोस्तों ये होता है आपका टेफ्लॉन होता है। क्या होता है? टेफ्लॉन, ठीक ना। क्या होता है? टेफ्लॉन होता है, ये बर्तनों पर नहीं चिपकता है। आगे देखिए, कवि विद्यापति की रचना कीर्तिलता की भाषा क्या है? कवि विद्यापति की रचना कीर्तिलता की भाषा क्या है दोस्तों? तो ये है, ये मिथिला निवासी थे कवि, कवि विद्यापति जी, ठीक है। इन्होंने कई भाषाओं में इन्होंने अपनी रचनाएं की है, संस्कृत में भी इन्होंने की है, कीर्तिलता भी की है। तो कीर्तिलाहत जो हुआ है ना, ये अहट भाषा में लिखा गया है, अहट, ठीक है, अहट में लिखा गया है। राइट आंसर अहट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से छैल छबीला सब रंग में रंगीला बड़ा चित का अडीला कहूँ देवतों में न्यारा है, पंक्तियों की रचना करने वाला कौन है? इसमें कौन है पंक्तियों की रचना करने वाला बताइए। तो देखिए अकबर की अकबर की मुस्लिम पत्नी ताज बीवी कृष्ण की आराधना करती थी। उन्हें मुगल मीराबाई कहा जाता है। उन्होंने कृष्णा मतलब कृष्ण के लिए यह पंक्ति छैल छबीला शब्द रंग में रंगीला की रचना की है। तो ताज बीबी थी, किसकी पत्नी थी? अकबर की मुस्लिम पत्नी थी ये, ठीक ना। आगे देखिए, आगे है निम्न में से कौन राज्य की उत्पत्ति का सबसे प्राचीन सिद्धांत है? निम्न में से कौन राज्य की उत्पत्ति का सबसे प्राचीन सिद्धांत है? तो देखिए राज्य की उत्पत्ति का सबसे प्राचीन सिद्धांत दैवीय सिद्धांत होता है। क्या होता है? दैवीय सिद्धांत, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है एक लकड़ी है, तो एक लकड़ी क्या होती है? कोयला, लकड़ी, पेट्रोलियम मूल रूप से उष्मा उत्पन्न करने वाली होती है, ठीक है। तो इसे क्या बोलेंगे? इन्हें प्राथमिक ईंधन बोलेंगे, ठीक ना। प्राथमिक ईंधन हो जाएगा राइट आंसर। क्या आप लोगों को पता है द्वितीय ईंधन प्राथमिक ईंधनों में कुछ परिवर्तन करके प्राप्त किए जाते हैं, जैसे कोल गैस, जल गैस, प्रोड्यूसर गैस, ये सब होते हैं। आगे देखिए दोस्तों, आगे है आपका निम्न में से किसने कहा कि इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है? निम्न में से किसने कहा कि इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है दोस्तों? तो बताइए, दम मतलब एनर्जी झोंक दीजिए। एग्जाम निकालना है तो मतलब सेशन ज़बरदस्त है, प्रीवियस ईयर का हम करा रहे हैं। और प्रैक्टिस देखिए बाजार में बहुत सारे पड़े हैं, सब पर ध्यान नहीं देना है। प्रैक्टिस आपको वही करना है, प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस किया जाता है ताकि आपको आकलन हो जाए कि कौन कौन से पोर्शन से कितना प्रश्न बन रहे हैं दोस्तों। ऐसे आप टारगेट कर कर तैयारी कीजिएगा तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, नहीं तो ऐसे तो पढ़ने के लिए कुछ भी है, कुछ भी पढ़िएगा पता ही नहीं चलेगा। तो इस तरह इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर कार्ल मार्क्स ने कहा था। इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है, किसने कहा था? कार्ल मार्क्स ने कहा है, ठीक है। उसके बाद है कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है। वित्तीय बिल किसमें प्रस्तावित होता है दोस्तों? कल बताया था, पहला प्रैक्टिस सेट जो करवाया था तो ये इसमें बताया था मैंने कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 109 के अनुसार, भारतीय संविधान अनुच्छेद 109 के अनुसार धन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाता है। तो राइट आंसर लोकसभा हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है स्थानांतरित कृषि एक तरफ है, असंबंधित राज्य है, इसमें आपको मिलान करना है। तो देखिए और नीचे भी दिया होगा शायद, ठीक ना, हाँ दिया है। तो देखिए दीपा, इसमें आपको क्या करना है, यानी बेवार जो है ये मध्य प्रदेश के स्थानांतरित कृषि का क्या है, ये स्थानांतरित कृषि का नाम है, ठीक है। तो बेवार जो है ये आपका क्या है, स्थानांतरित कृषि का नाम है, मध्य प्रदेश में पड़ता है, बिहार में नहीं पड़ता है दोस्तों, इसलिए यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एक मिनट रुकिएगा। देखिए अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत दिया? किसने अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत दिया था? तो ये दिया था दोस्तों कार्ल मार्क्स ने ही दिया था। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत कार्ल मार्क्स ने दिया था। कार्ल मार्क्स बहुत विद्वान व्यक्ति थे। कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल अठारह सौ सड़सठ में रचना किया था। कब किया था? अठारह सौ सड़सठ में। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत जिसे बोलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, उसके बाद है वर्ष 2019-20 में भारत में सर्वाधिक चावल उत्पादन करने वाला राज्य निम्न में से कौन सा था? 2019-20 का ये क्वेश्चन है, उसी समय एग्जाम हुआ था प्रीवियस ईयर का, इसलिए ठीक है, बताइए। तो दोस्तों 2019-20 के अनुसार अगर हम बात करें तो उस समय आपका क्या था? पश्चिम बंगाल था, राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है निम्न में से कौन सा मत राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत का समर्थन करता है? राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत का समर्थन करता है, क्या होगा राइट आंसर इसमें से? तो देखिए, चूँकि राज्य मानव समाज के निरंतर विकास के लिए हमेशा तत्पर रहता है, इसलिए आपका यही डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, आगे का है भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन है। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन है, तो मौलिक अधिकारों का अनुच्छेद 12 से 35 तक में है। ठीक है, अब छह मौलिक अधिकार है, संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है। अगला प्रश्न देखिए, रीजनिंग टाइप का सवाल है, बताइए यदि आप परिवर्तन का विरोध करते हैं तो आप जीवन का विरोध करते हैं। English version of this quote can be as follow. इसमें क्या बताना है आपको? बताना है क्या राइट आंसर होगा। तो देखिए इसमें क्या, एक मिनट रुकिए, इसमें क्या करना है, रेसिस्ट दिया है, ठीक ना, क्या दिया है, रेसिस्ट। तो देखिए इसका क्या हो जाएगा, इसका कहने का मतलब है कि यदि आप परिवर्तन का विरोध करते हैं तो आप जीवन का विरोध करते हैं। इसको इंग्लिश में इसका फैक्ट सेशन क्या होना चाहिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों if you resist change you resist life. इसको हिंदी में, सॉरी इंग्लिश में बोलेंगे। अगला देखिए, आगे का है दोस्तों Visvesvaraya iron and steel steel limited किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो ये स्थित है कर्नाटक में। कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि निम्नलिखित में से भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर नामक रचना किसकी है? किसकी है? तो ये दोस्तों कुमार गंधर्व की है। लता मंगेशकर रचना कुमार गंधर्व की है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, किस कहानी में लहना सिंह प्रमुख पात्र थे? किस कहानी में लहना सिंह प्रमुख पात्र थे? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उसने कहा था मैं, उसने कहा था मैं ये प्रमुख थे। ठीक है, अगला प्रश्न है, पंचायती राज विषय है, पंचायती राज विषय है क्या है? तो पंचायती राज दोस्तों ये राज्य की सूची पर है, राज्य सूची में आता है पंचायती राज विषय। उसके बाद है एक दीक्षांत भाषण नामक रचना के रचयिता कौन है? कौन है? तो ये है दोस्तों हरिशंकर परसाई जी हैं, हरिशंकर परसाई जी हैं। उसके बाद है it's rain, it's raining cats and dog, the sentence does not mean. बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए इसका आंसर क्या होगा। देखिए रेनिंग कैट्स एंड डॉग का मतलब होता है जोर की वर्षा होना, जोरों से वर्षा होना। रेनिंग हैवली बोलेंगे आप, ठीक है, या आप दूसरे शब्द बोलेंगे रेनिंग, रेनिंग लाइटली भी बोल सकते हैं, ड्रिजलिंग भी बोल सकते हैं, ठीक ना। तो इस तरह राइट आंसर देखिए इट्स ड्रिजलिंग दिया हुआ है राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, वर्ष 2000 में बिहार में से बनाए गए झारखंड राज्य निर्माण के क्या हो जाएगा बाद बिहार विधानसभा की सदस्य क्या है? क्या हो जाएगा? तो यह है दोस्तों 243 है उसमें, ठीक ना, 243 याद रखिएगा। आगे देखिए, आगे है भारत में तांबे का तीसरा सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन है? तीसरा तांबे का राज्य कौन है उत्पादन में? तो ये हो जाएगा झारखंड। ठीक है दोस्तों, झारखंड हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राज्य की सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो ये अनुच्छेद 40 देता है। ठीक है, कौन सा देता है? अनुच्छेद 40। अगला प्रश्न है, बैंक के आईएफएससी कोड में कितने अंक होते हैं? बैंक के आईएफएससी कोड में कितने अंक होते हैं? तो दोस्तों ग्यारह अंक होते हैं, याद रखिएगा। कितने होते हैं? ग्यारह अंक होते हैं। उसके बाद है राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश के बाद बिहार विधानसभा के निर्वाचित सदस्य की संख्या कितनी थी? कितनी थी? तो ये थी दोस्तों 318। ठीक है, कितनी थी? 318। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा नाजीवाद का संस्थापक था? नाजीवाद का संस्थापक कौन था? तो एडोल्फ हिटलर था। ठीक है, कौन था? Adolf Hitler. Ayurveda के महान विद्वान चरक किसके शासनकाल से संबंधित था? किसके शासनकाल से संबंधित था? तो ये था दोस्तों कनिष्क के शासनकाल से संबंधित था चरक। अगला प्रश्न है कि एक कल्याणकारी राज्य के निर्देशक आदर्श वर्णित है, क्या होता है इसका मतलब? तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आता है दोस्तों। ठीक है, अगला प्रश्न, लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है किसके द्वारा होता है? तो ये होता है लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा। ठीक है, लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है। उसके बाद है सभापति तथा उपसभापति का पद रिक्त होने पर कौन राज्यसभा की अध्यक्षता करता है? कौन करता है? तो ये करता है राष्ट्रपति जिस व्यक्ति को नियुक्त करते हैं उसकी।
ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से क्या मौद्रिक एवं साख नीति का इंस्ट्रूमेंट है, नहीं है? साख नीति का कौन इंस्ट्रूमेंट नहीं है? तो ये दोस्तों हो जाएगा आपका, यानी सार्वजनिक ऋण नहीं है। ठीक है, सार्वजनिक ऋण नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न स्थानीय पवनों एवं उनके प्रवाह क्षेत्र में कौन सुमेलित नहीं है? इसमें मिलाना है आपको, ठीक ना? तो देखिए इसमें बोल रहा है कौन नहीं है, तो मिस्ट्रल ऑस्ट्रेलिया जो दिया है, ठीक ना, मिस्ट्रल ठंडी ध्रुव पवन जो है ये फ्रांस में पाया जाता है, यहाँ पर फ्रांस होगा, ठीक है, बाकी सब सही है। बोरा इटली में है, खमीसन मिस्र में, हरमटन अफ्रीका के पश्चिमी तट पर है, ठीक ना, आपका बी जो है ये मिलान इसका सही नहीं है। उसके बाद देखिए, राजपूत काल में समाज में किस नवीन जाति का उदय हुआ था? किस नवीन जाति का उदय हुआ था? तो ये कायस्थ का, ठीक ना, कायस्थ जाति जो है राजपूत काल में ही इनका उदय हुआ था। उसके बाद देखिए, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। हटाया जा सकता है क्यों? वो संसद के द्वारा हटाया जा सकता है अगर वो संविधान के निर्देशों का पालन नहीं करते हैं तो, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे देखिए, आगे है स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन के कारण होता है? तो ये विटामिन सी के वजह से होता है। निम्न में से किसे हिंदी सोनेट का साधक माना जाता है? किसको माना जाता है? तो ये माना जाता है दोस्तों त्रिलोचन को माना जाता है, ठीक है, त्रिलोचन को। अगला प्रश्न देखिए, अगला है भारत में किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना कोई व्यक्ति कब तक मंत्री पद पर आसीन रह सकता है? कब तक रह सकता है वो? तो वो दोस्तों छः महीने तक रह सकता है, ठीक है, छः महीने तक। उसके बाद देखिए, गुट निरपेक्षता की विदेशी नीति के जन्मदाता कौन थे? कौन थे? तो ये पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है, कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद है निम्न में से कौन सा रोग थायराइड ग्रंथि से संबंधित नहीं है? तो थायराइड ग्रंथि से एडिसन रोग संबंधित नहीं है, बाकी और मानवता, हसमीटे रोग, प्लूमर ये संबंधित है, ठीक है। उसके बाद है भारत का प्रजातंत्र इस तत्व पर आधारित है कि किस पर आधारित है? तो ये आधारित है कि जनता को सरकार को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है और संविधान को शक्ति जनता से ही मिलता है दोस्तों, याद रखिएगा। उसके बाद है लीग ऑफ नेशन कब अस्तित्व में आया था? लीग ऑफ नेशंस कब अस्तित्व में आया था? तो दोस्तों लीग ऑफ नेशन है आपका 10 जनवरी 1920 को आया था, ठीक ना, 10 जनवरी 1920 को आया था। अगला प्रश्न देखिए, उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? तो उलगुलान विद्रोह आपको पता होना चाहिए बिरसा मुंडा से जुड़ा हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि 1930 और 1931 में बारहवीं कांग्रेस ने सफलतापूर्वक अंग्रेजी हुकूमत का किस जिले में नाकाम कर दिया था? किस जिले में?
तो ये दोस्तों कर दिया था गया जिले में नाकाम कर दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, भारत में ग्रामीण संख्या की आबादी की कितना प्रतिशत जनसंख्या प्राइमरी शिक्षा की सुविधा पाई जाती है? तो ये पाई जाती है दोस्तों 94 प्रतिशत। ठीक ना, कितना? 94 प्रतिशत पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए, भारत में पहला कौन सा विश्व विश्वविद्यालय होगा जो निजी व्यवस्था की देखरेख में होगा? कौन सा होगा इस चार ऑप्शन में से? तो दोस्तों इसमें से हो जाएगा राजीव गांधी कंप्यूटर विज्ञान राष्ट्रीय विश्वविद्यालय जो है ये पहले पहला विश्वविद्यालय होगा जो निजी देखरेख में होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है आकाश नीला लगता है क्योंकि, आकाश नीला लगता है क्यों भाई? तो आपको पता होना चाहिए कि लघु तरंग दीर्घ उत्तर की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्णन है, चाहे स्कैटरिंग बोल सकते हैं सिंपल भाषा में प्रकीर्णन के द्वारा, अगर ये इतना याद नहीं करना है आपको तो। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न एक माइक्रॉन बराबर होता है किसके बराबर? एक माइक्रॉन किसके बराबर होता है बताइए? एक माइक्रॉन किसके बराबर होता है? देखिए एक माइक्रॉन बराबर होता है दोस्तों ऑप्शन के मुताबिक एक हज़ार मिलीमीटर के बराबर, एक बटा एक हज़ार जो देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है अतिचालक का लक्षण है, अतिचालक का लक्षण है तो अतिचालक का लक्षण उच्च पारगम्यता होता है, ठीक ना, उच्च पारगम्यता होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है तो ये पृष्ठ तनाव के कारण होती है। देखिए पूछा हुआ है किस खनिज से रेडियम प्राप्त किया गया, किस खनिज से रेडियम प्राप्त किया गया है? तो ये प्राप्त किया गया है पिच ब्लेड से, ठीक है, पिच ब्लेड से प्राप्त किया गया है। उसके बाद देखिए नींबू खाटा किस कारण होता है? नींबू खाटा साइट्रिक अम्ल के कारण होता है दोस्तों, वेरी सिंपल। नींबू खाटा किसके वजह से होता है? साइट्रिक अम्ल के कारण से होता है। उसके बाद विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा असत्य है? विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा असत्य है? तो जल में अधिक विलय होता है, ये आपका गलत है। हल्के पीले रंग का चूर्ण होता है, सही है। ऑक्सीकारक होता है, तनु अम्ल की प्रतिक्रिया से क्लोरीन निष्कासित करता है, ये भी सही है। सिर्फ ये आपका असत्य है। अगला प्रश्न देखिए, पारद धातु मिश्रण क्या है? पारद धातु मिश्रण क्या है दोस्तों? तो यह है पारदयुक्त मिश्र धातु होता है, ठीक है, पारदयुक्त मिश्र धातु होता है। अगला प्रश्न देखिए, कोयला का सामान्य प्रकार क्या है? कोयला का सामान्य प्रकार बिटुमिन्स होता है। कोयला का सामान्य प्रकार क्या होता है? बिटुमिन्स। भारत की राष्ट्रीय स्तनी क्या है? भारत की राष्ट्रीय स्तनी क्या है? तो बाघ है दोस्तों, क्या है? बाघ है। अगला प्रश्न देखिए, जल से बाहर निकाल लिए जाने पर मछलियां मर जाती है, क्यों? मछलियां क्यों मर जाती है दोस्तों? तो ये वे श्वास नहीं ले पाती है, वे श्वास नहीं ले पाती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी कैसी होती है? मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी दोस्तों खोखली होती है, याद रखिएगा, कैसी होती है? खोखली होती है। अगला प्रश्न देखिए, आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज कैसा था? कैसा था? तो ये दोस्तों क्रोमैग्नन मानुष था, क्रोमैग्नन, ठीक है, क्रोमग्न मानुष था।
अगला प्रश्न देखिए, हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया था? हरगोविंद खुराना को जीन के संश्लेषण के लिए सम्मानित किया गया था। हरगोविंद खुराना को जीन के संश्लेषण के लिए सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है कौन? नकदी फसल में गेहूं जो होता है ना, ये सम्मिलित नहीं है। कपास होता है, गन्ना होता है, जूट होता है। भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगाया गया? कहाँ लगाया गया ये? कहाँ लगाया गया? तो ये दोस्तों लगाया गया आपका सिंदरी में। ठीक है, कहाँ लगाया गया? सिंदरी में लगाया गया। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा आज का प्रैक्टिस सेट यहीं समाप्त होता है। जीके जीएस था, हिंदी का भी प्रश्न था, तीनों था। ठीक है, मैथ आप अलग से कर, मैथ में ज़्यादा तीन से चार प्रश्न बनते हैं। ठीक है, तो आप कर लीजिए, आपका टारगेट होना चाहिए कि 90 प्लस कीजिए अगर मद निषेध में आपको सिलेक्शन लेना है तो। 90 लेते हैं या आप 85 भी ला देते हैं दोस्तों, तो आप समझ लीजिए कि टारगेट में है। ठीक है, इसका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा, प्रीवियस ईयर का है पीडीएफ, आंसर सहित हम वहाँ पर अभी डाल देते हैं। ठीक है दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करें।